अम्बिटकर ने सम्विधान चुराया सम्विधान चोर डॉक्टर अम्बिटकर ये बात सच है कि डॉक्टर अम्बिटकर ने सम्विधान की चोरी की है अगर हम नेगेटिव भासा में कहें तो मर किसकी चोरी की है? किसके बाप दादा का सम्विधान चुराया है यह उससे भी ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि अगर अपने बाप दादा का सम्विधान चुराया है तो वो चोरी नहीं है और किसी और के बाप दादा का अगर सम्विधान चुराया है तो वो चोरी आती है सबसे पहले ये समझें कि सम्विधान का मतलब क्या होता है सम्विधान में एक सब्द आता है धा धा इसका प्रमुक्षत है धा माने होता है धारण यानि कि कोई ही पधार्त जो गुण को धारण करता है वो धा बोलते हैं उसको धारण करना अगर इसमें अमें लगा देते हैं अमें पाली का सब्द है अमें माने मैं या हम यानि उस पधात को नाम मैं और हम देते हैं तो ये धारण से धम बन जाता है यानि मैं या हम अगर धारण करें तो ये धम हो गया पैकरती की कोई भी चीज अगर इसको धारन करें उन गुड़ों को तो वो धन हो गया और अगर इसमें धा में वी लगा दे पहले तो ये हो जाता है विधा यानि कि धारन करने के जो तरीके हैं जो उसकी टेक्निक है वो विधा हो गई विध्या हो गई संस्काइद भासा में या अगर ने लगा देते हैं पीछे तो बन जाता है विधान इसका मतलब अब ये कमपलसरी हो गया यानि कि जो धारन करना है ये धारन करने वाला जो नियम है अब ये आपके लिए कमपलसरी है, मैंडेटरी है या कंडिशनल है जो आपको धारन करना है और अगर इस विधान में सं लगा देते हैं तो ये हो जाता है संविधान, सं का मतलब है बरावर पूरी तरह से तो पूरी तरह से ये बरावर विधान हो गया, नियम हो गया, यानि सब की निये ये बरावर हो गया, सब को धान करना है और बरावर करना है, कोई भेदवाब इसमें नहीं है और इससे पहले एक सब्द आता है सम्विधान से पहले वो है सम्यक यानि सम्मा सम्मा पाली के अंदर जो सब्द है इसका मतलब है सही तरीके से यानि सही तरीके से बराबर नियम धारण करना है सम को तो सम्मा को सम्यक बोलते हैं तो सम्मा सम्विधान हो गया इसका नाम सम्मा सम्विधान का मतलब है कि जो भी चीज नियम बनेगा प्रिकतिका वो सब के लिए सही होगा और सब को बरावधान करना होगा इसका उलटेक सब्दा आता है अगर हम इस सम की जगे विसम लगा दे तो ये विसम विधान हो जाता है विसम विधान का मतलब है कि अब समानता नहीं है नियम हो की किसी को कोई नियम मानना है किसी को कोई नियम नहीं मानना है ये विसम विधान हो गया यानि इसमें विस जो होता है पाली में उसको संस्काइज भाता में विश बोलते हैं जहर बोलते हैं उसको यानि जो इनिकुलिटी है ऐसा मानता है उसको जहर बोला गया है तो ये विश का विधान हो गया जहरिला विधान हो गया जहरिला नियम हो गया अब ये नुकसान देगा क्योंकि ये सब के लिए बरावर नहीं है तो ये विशम विधान हो गया, तो दो तरह के विधान होते हैं, एक सम्मा सम विधान और एक विशम विधान, यानि कि जहर वाला इनेकलिटी वाला विधान. जो बुद्ध से पहले भारत के अंदर जब यहां घुसपैटी यह नहीं आये थे यहां अक्रांता नहीं आये थे, आक्रमनकारी नहीं आये थे यहां प्रक्रती में जो विधान था, वही विधान चलता था लोग प्रकरती के पूजक थे, प्रकरती के सम्मान करते थे, पूजक का मतलब है सम्मान करना, मान करना, तो प्रकरती में आग का सम्मान करना, चंद्रमा का करना, सूरज का करना, पानी का करना, मौसम का करना, पेड का करना, पोधो का करना, जानवरों का करना, ये सारे सम्मान वो क्या करते थे क्योंकि उनके द्यानिक किरिया के ये कलाब थे और उन्हें अच्छी तरह पता था कि प्रत्वी में एक बिलेंस रहना चाहिए इसलिए सब का सम्मान करना है सब की पूजा करनी है मगर जब आकलंत आये घुसपैट ही आये तो जहां से वो आये थे वहां तो इंट पत्थर और धूल और ठंडे मौसम के लावा कुछ था नहीं चोटा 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 लोग कहीं कोई पेड़ेवर होता था उसको कोई जानवर रखाता था और जानवर को खाके वो अपना काम चलाते थे एक दूसरे की इस्तियां उठा के ले गया देते ताकि उनके कुनवे बड़े हो और उनमें ज़्यादा कुनवों के अंदर मारक सक्ती में आदमी पैदा हो और ज़्यादा बड़ा कुनवा ज़्यादा बड़ा लोगों को मारके खाना चीनके ला सकता है और ते चीनके ला सकत जहां खाना रहना सब पूरा हो अगर कहीं प्रकति में खाना पूरा ना हो या पूरी चीजे ना हो तो वहां विसमता आ जाती है यह प्रकतिक नियम भी है तो वो अपनी विसमता को नहीं भूले और यहां की समता उनको अच्छी लगी नहीं तो उन्होंने अपनी विसमता को समता में मिक्स करना सुरू किया और यहां के समविधान में अपना विसम विधान अपना जहिला विधान डालना सुरू किया भगवान बुद्ध ने जब ये देखा कि बाहर के लोगों ने आके यहां के लोगों को मांसिक रूप से गुलाम बना दिया उनकी अच्छी आदतों को गंदी आदतों में बदल दिया उनको चोरी करना सिका दिया, डकैती सिका दिया, लूट मार सिका दिया उनको नशिले पधार्द सिका दिये, उनको वेफचार सिका दिया, उनको हत्या करनी सिका दिये, उनको जूट बोला सिका दिया, तो उन्होंने अपने पूरे गहन अध्यन से ये पाया, कि ये मन से कैसे काम करता है, और ये कैसे दूर हो सकता है, मन उससे दुवारा से कैसे सु सुखी हो जाए और इन सब चीजों की जोत ना पड़े धीर धीरे करके सब लोग सुखी होने लगे चाहे वो कहीं के कैसी भी थे बिना भिदवाब के तब भगवान बुद्ध ने जो नियम बताए और उन नियमों को जो गड़क और भालक लोग थे जो अपनी दोजी रोटी क के लिए चीजों को याद करते थे उन्होंने सारी बाते वो याद की बुद्ध की और बुद्ध के खुद के जो सिस्य थे जो भिक्कु संग में थे उन्होंने सारी बाते याद की तब वो पहली वार जो विधी बताई और जो विधान था वो सम्यक्सम विधान था सम्मा सम विधान था जो सम्यक्सम बुद्ध ने बनाया और उसके सारे नियम बनाये आदमी के लिए, औरत के लिए, ब्यापारी के लिए, राजा के लिए, देश के लिए, भिक्कु के लिए, टीचर के लिए, छात्र के लिए, बच्चो के लिए और उसी में उन्होंने प्राभधान डाला कि अगर जगड़ा होता है तो उसका समधान कैसे होता है साथ तरह का नियम उन्होंने बताया और उन्होंने ही इलेक्शन कमिशन की स्थापना की अपने यहां वो चुनाप कराते थे, चुनाप करने का पुरा प्रिकरिया उन्होंने बताई कैसे चुनाप होता है उन्होंने ही आर्थिक नियम बनाई उन्होंने ही Real Bank of India बनाया जो भिको संघ था भिको संघ में उन्होंने एक Real जब कि सारे बिख्वर भिक्ड़ों के वाद विवाद हर पंद्र में दिन वह आपस में सुल जाते थे दंड सहिता पेको were अप्राद कॉने दिया जाता था यो वह अपरार करते थे उसके अनुसार वह सारी सुच्छ थै विणय पीटा के अंदर उन्होंने ही लोगों के कल्जान के लिए वेलफेर के लिए सारी चीजे बनाई उन्होंने ही महामारी जैसी चीज में लोगों को राजा को बताया कि आपको क्या करना है लोगों को खुब बिच दीजिए खुब सामा दीजिए इनसे कर मत लीजिए और साल-दो साल में जब बारिष होगी तो यह उससे ज़्यादा कराब को दे देएंगे ये टेक्निक भी उन्होंने ही बताई भग्मान बुद्त के पास सारी समस्याओं का हल था सारी समस्याओं का हल उन्होंने बताया राजा जब युद्ध करने आते थे तो पूसते थे कि कब युद्ध करना है कब नहीं वो युद्ध के कभी फिवर में नहीं रहे ब़र वो गुण और अबड़ और उसके रिजल्ट उंको बता दे थे इंडिरेक्ट बताते वो आनंद को थे और राजा सुनके चला जाता था वो युद्ध के पक्षमेक तब ही नहीं रहे मगर उसके लाभ हानी क्योंकि उसने पूछा है तो बता देते थे इसलिए राजा लोग डरकी वेसे युद्ध भी नहीं करते थे तो जितने भी ये स्वास्त संबन्दे क्योंकि वो भैसज्य गुरू थे तो भैसज्य गुरू होने के नाते उन्होंने खुद भी जानवरों की पक्षियों की सबकी सेवा की और उन्होंने जो जीवक जैसे जो उनके चिके सकते उनको भी उन्होंने नियम बताए कि कैसे सेवा करनी है कैसे नहीं परिशत को कैसे चलाना है कैसे नहीं चलाना है किसी सभा को कैसे चलाना है इसके नियम भी उन्होंने वहां सारे बताए यानि कोई ऐसा नियम नहीं छोड़ा समाज के अंदर जो उनोंने ना बताया हो या ना उनके संग्यान में कभी आया हो वो सारे के सारे नियम जितने भी थे चलाने के वो सारे नियम सुरक्षत रहे और वो सारे सुत्थ पीटक में और विनय पीटक में बाकरार लगातार चलते रहे बहुत सारे लोगों ने बाद में उस पर टीका टिपड़ी की, बहुत सारे लोगों ने उस पर किताबे लिखी मगर वो ऐसा के ऐसा है सारी दुनिया में फैल गए और देश खुशाल और सुखी होते चलेगे सम्यक्सम बुद्ध के सम्यक्सम सम्विधान से बावा साव अमिटकर जब भारत में आये उससे पहले सम्राट असोग ने भगवान बुद्ध का सम्यक्सम का जितना भी सिधान था और जो नियम थे जो विधान था जो सम्यधान था उसको लागू किया उसको लागू करने के बाद उन्होंने ब्रहत भारत बनाया और बड़ा सुखी होके चलाया उनके राज्य में सबसे ज़्यादा सप्ताल थे सबसे ज़्यादा स्कूल थे सारी जंता पड़ी लिखी थी और पूरे भारत पूरी दुनिया का 26% GDP का ब्यापार भारत से होता थ भारत सौने की चडिया थी, यहाँ से हाथ से बनी हुई चीज़े जाती थी, सामान जाते थी और बाहर से सौन आता था, इसलिए सौने की चडिया कहके लाता था राज्या की सीमाएं बड़ी सुख्चित थी कभी असोक के थ्यास में ऐसा कोई नहीं लिखा हुआ कि किसी बाहर के लोग ने आक्रमन किया हूँ ये सारी व्यवस्ता सम्विधान के तहत में उसी समय सबसे बड़ा ब्रत भाहरत रहा मगर जब सम्विधान क्योंकि सम्विधान की एक उमर होती है जब सम्विधान खतम किया गया और विसम्विधान लागूर किया गया तो उस विसम्विधान के तहत में इस भाहरत के खंड़ हो गए टुकड़े हो गए और छोटा होता चला गया नेपाल चला गया, थाइलेंड चला गया, बर्मा चला गया, इरान चला गया, अफगानिस्तान चला गया, पाकिस्तान चला गया ये सारे कंट्री देदर करके चले गए और अभी भी देश की बहुत सारे जगे जगे जगए चोटे मुटे बाउंडियों में चल रहे हैं ये सिर्फ विसम विधान के करण है क्योंकि विसम विधान के रिजल्ट ऐसे ही आते हैं विसम विधान में लोगों में असंतोच जादा रहता है पिर जब भोकी जादा रहती है परिशान जादा रहती है क्योंकि असमानताओं पर आधारित अगर आप नियम अपनाएंगे तो समानता जैसे ही रिजल्ट आएंगे समानता पर अधारित अगर विधान अपनाएंगे तो समानता की रिजल्ट ही आएंगे मगर दुनिया इसका बड़ा फाइदा उठाती है क्योंकि जिस देश में विसम विधान लागू होता है उसकी विसमताओं को ड्रा ड्रा के धंका धंका के और उसको मजबूर करके वहाँ के लोगों का बाकी लोग बहुत ज़्यादा उठाते हैं अगर समानता पर अधारित सम्विधान में रहेंगे तो वो मजबूर देश होता है वहाँ के देश का कोई बाहर का देश फाइदा नहीं उलूठा सकता क्योंकि समानता पर अधरित साई लोग एक साथ एकटे रहते हैं ऐसा भगवान बुद्र ने बुलकुल इस पश्ट पताया समराट असोग के सम्विधान के बाद जब विसम्विधान आया तो फिर भारत को मौका मिला और भारत में फिर सम्विधान आया बावासाव अंबेटकर ने ये जो सम्विधान पूरा पड़ा पूरा असोग के समय का धन किया पूरे दुनिया के जतने भी सम्विधान या विसम्विधान ने उनका धन किया और उसको फिस संसकारित किया, संसकारित किया, मोडिफाइड किया और उस संसकारित को सबको modern भासा English के अंदर कोईगी पूरी दुनिया को देखाना था, उन्होंने वही सिद्धान जो बुद्ध के समविधान के सिद्धान थे, जो असोक ने अपलाई किये, वही उन्होंने अनुच्छे दो में, आर्टिकल में, एक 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 करके डाले, बिल्कुल बिट्टो सेम वही हैं, कोई भी अंतर नहीं है, वही दंड सहिता है, वही आचार सहिता है, वही इलेक्शन कमिशन है, वही रिजर बैंक है, वही जितनी भी चीजे हैं, सारी सारी गण पे, गण साल तक बहुत आराम से चान्ती से चलता रहा, दुनिया में नाम और तरक्य करता रहा, जैसी वी तरक्या आप देख रहे हैं, तो समविधान जब भी खतम होगा, विश्म विधान आएगा, तो विश्म विधान के साथ में, इसी समविधान में, बावा साव अमबेट करने, महिलाओं को विशेस वो अधिकार दिये जो कभी बुद्ध ने दिये थे वही ब्यापारियों को अधिकार दिये वही मजदूरों को अधिकार दिये यानि कि सारे लोगों का बहुत जादा ध्यान उसी सम्विधान के तहत में दिया गया जो भगवान बुद्ध ने बताया और समझाया और जिसको दुनिया कायल है जिसको दुनिया मानती है बावा साब अमबेट करके इस सम्विधान को इतना जवजस्त माना गया कि पीस देशों ने इसको कॉपी पेस्ट किया और पूरी दुनिया इसका लोहा मानती है क्योंकि ये बेसिकली बावा साब अम्बेटकर का कम और भगवान बुद्ध का जादा है क्योंकि भगवान बुद्ध बावा साब के बावा रहे हैं, दादा रहे हैं, पर दादा रहे हैं, इस देश के रहें क्योंकि दॉक्टर अम्बेटकर भी इस देश के नाग दिक रहे हैं और भगवान बुद्ध भी इस देश के नाग दिक रहे हैं तो ये कहना ज़्यादा अच्छा होगा कि बावा साथ अम्बेटकर ने अपने बाप दादाओं की संपदा को और अच्छे तरीके से आगे पढ़ाया जैसे एक होनहार बेटा अपने मावाप की संपत्ति को और नाम को आगे पढ़ाता है जो लोग ये कहते हैं कि बावा साव अमबेटकर ने ये कौपी पेश्ट किया है उन्हें पूरी जानकर ही नहीं है दरसल अपने बाप की संपता को आगे पढ़ाना और इस्तमाल करना लायक बेटे के लिए एक प्राइट की एक गह्मन की अभिमान की बात होती है वो लोग भारतिय नहीं हो सकते जो डाक्टर अमबेटकर को ये कहते हैं कि ये चोरी किया हुआ है या ये चुरा के लाया हुआ है या ये कौपी पेच्ट है क्योंकि डाक्टर अमबेटकर भारतिय हैं और बुद्ध भी भारतिय हैं और समराट असोग भी भारतिय हैं और जो वो कहरा है, जो आदमी ये बारबर कहता है, उसको शर्म आनी चाहिए, या तो वो भारतिय नहीं है, तो कि अगर भारतिय होगा, तो बावा साव अमेटकर उससे उमर में बड़े हैं, बावा साव अमेटकर ग्यान में बड़े हैं, एक भारतिय से दूसरा भारतिय अग और अगर उमर में बड़ा हो तो उसे सम्मान और रेस्टर्ट के साथ में देना चाहिए और अगर वो अपनी बाब दादाओं की ब्रासत को बढ़ाता है तो उसको दो सलूट अलग से देने चाहिए तो जो लोग बाबा साव अंबेटकर को ये कहते हैं कि यो सम्मिधान कॉप सम्मिधान को आगे बढ़ाने वाले व्यक्ति को इस तरह के घ्रनात्मक और आप शब्द बोलते हैं अगर बाबा साव अंबेटकर बिदेशी होते हैं और कोई इस बात को कहता तो समझ में आता है मगर देश के नागरिक और इतने बड़े उचे सम्मान के नागरिक को इस त माब दादाओं की वरासत को बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ाया है जैसे एक हुनहार बेटा बढ़ाता है दोनों ही बात पॉजिटिव हैं भारतियों के लिए क्योंकि कोई माबाब अपकर अपने कोई बेटा अगर अपने माबाब की सिक्षाओं की चोरी करता है औ अपने माबाप अपने माई बाप अपने पिता अपने पिता मैं अपने महापुर्सों की अगर कोई वरासत को आगे बढ़ाते हैं तो ये उनके लिए बहुत सम्मान की बात है धन्यवाद संखंशरनन कर चाने पतंशरनन